दोस्तों Poco ने इंडिया में लॉंच कर दिया एक और नया स्मार्टफॉन Poco X2 जो कि एक री ब्रांडेड वर्जन है चाइना के के टॉंट्री 4G वाले फोन का एक री ब्रांडेड है जो कि इंडिया में लॉंच किया है Poco X2 के नाम से शाओमी ने आज हम इसे की बारे में बात करेंगे बताओंगा आपको क्या-क्या इसमें प्रोव से क्या-क्या इसमें कौन से क्या-क्या अच्छी बाते हैं नॉर्मली और क्या-क्या अच्छी बाते नहीं है क्या आपको ये phone लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए क्या ये value for money phone है या नहीं सब कुछ बताऊंगा detail में after this intro अब दोस्वों हम सभी इंतजार कर रहे थे कह रहे पोको अपना phone जो है next POCO F1 के बाद कब launch करेगा कब launch करेगा तो finally एक phone तो launch हुआ है बट ये जो phone है ये कोई जो F1 जो phone है उसका कोई successor नहीं है मलब ये जो phone है ये एक mid range वाला phone है जो की Realme का X2 जो phone है उसको compete करने के लिए Xiaomi नहीं पर launch किया है तो यहाँ पर ऐसा मैं समझे के यार ये क्या configuration के साथ launch किया है तो ये जो Poco F2 आएगा वो तो आएगा ही अलग से बट ये जो launch किया है ये Poco series में एक और जो दूसरी series ये X2 वाली series उन्हें लेकिया है तो ये काफी अच्छा phone launch किया है मेरे हिसाब से तो और यहाँ पर मैं एक बात बता दो आपको जो आप ये वीडियो देख रहे है Poco F1 से ही record हो रहा है तो इस बात पर एक like तो बनता है तो बात करते हैं Poco X2 के pros और cons की तो सबसे पहले pros की बात कर लेते हैं बहुत सारे pros ही pros है इसमें मालब काफी अच्छा phone है cons बहुत कम हैं में भी शायद आपको नहीं लगे बट जो जो हैं मैं सब निकाल के लाए हूँ और जो जो pros हैं वो भी मैं सारे detail में बताऊँगा तो बात करते हैं यहाँ पर display की सबसे पहले तो display इसमें 6.6 inch की IPS display मिलती है अब है जिसमें आपको refresh rate जो मिलती है वह काफी अच्छी मिलती है, यहाप रिफ्रेश है मिलती है आपको 120 hertz की normally हम फ़ॉन में देगे तो 60 hertz की refresh rate मिलती है बट इसमें जो refresh rate मिलेगे वह आपको काफी कमाल की मिलेगी refresh rate कहां काम में आती है gaming अगर आप करते हैं तो वहाँ पर काम में आएगी बट बहुत सारे अभी जो games हैं वो support नहीं करते हैं 120 Hz को तो खास करें mobile में तो आप यहाँ पर उसको देख नहीं पाएंगे ठीक से enjoy नहीं कर पाएंगे बट जब यह support करने लग जाएंगे यह सब support करने लग जाएंगे 120 Hz को तो जब आप gaming करेंगे इसमें तो आप अलगी experience आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर इसकी highlight है कि 120 Hz की display आपको देखने को मिलती है और display की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो 8 6 वाला sensor मिलता है जो की इंडिया में पहली बार इसी फोन में आपको मिल रहा है जो कि काफी अच्छा sensor है इसमें जो photos आएंगे वो काफी कमाल के photos आने वाले साथ में आपको 8 Megafixels का जो गेमरा है वो wide angle के लिए है 2 Megafixels का यहाँ पर camera जो डेप सेंसिंग के लिए और एक और 2 Megafixels का camera है वो यहाँ पर आपको night vision के लिए जो night की photo आई हो काफी अच्छी photo आ सकती है इसमें इसमें quad camera setup दिया है और front camera की बात करेते हैं आपे दो गेमरे मिलते हैं आपको front में भी जो की 20 Megafixels का main camera है साथ में आपको 2 Megafixels का एक book effect के लिए camera दिया है प्रोसेसर की बात करेते हैं आप आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो 730G स्नेयप टेगन का 730वाला प्रोसेसर मिलता है अब जी से ही स्प्पेसिक हो गया किहां पर जो प्रोसेसर है वह गेमिंग मज़े से कर पाएंगे कि इसमें Grad inicers मिलता है जो एक्धेन करता है तो गहुप काकै का है इसमें और जो प्रोसेसर है वो भी काफी पावरफुल है और परफॉमेंस एकदम पढ़िया देगा परफॉमेंस की बात करें तो यहां पर आपको जो कूलिंग के लिए सिस्टम मिलता है वो इसमें लिक्विट कूलिंग का ही मिलता है जैसे की Poco F1 में हमको मिला था तो आपको एक लिक्विट कूलिंग का ही सिस्टम मिलता है जो कि आपके प्रोसेसर हो जीप्यो को एकदम ठंदा रखेगा बैटरी की बात करें ते आपको बैटरी जो मिलती है वो पे-TALEE-100 एमेफ की बैटरी मिलती है शाथ में 27 вौट का फास चारजर मिलता है साथ में, box में ही मिलता है, fast charging तो देते थे, normally जो company वाले हैं, वो, but box में charger नहीं देते थे, but अब charger भी देने लग गए है, और IR blaster भी मिलता है, जो कि एक missing था, POCO F1 में, but again, ये एक POCO F1 वाली series नहीं है, but हाँ, इसमें आपको IR blaster मिलता है, अब देखना ही है, कि POCO F2 में IR blaster मिलता है, या नहीं मिलता है, I think मिलेगा, क्योंकि अपग्रेड ही होगा, उसका success बनके आएगा, तो उनको देना ही पड़े जो कि POCO का famous है, POCO launcher, वो भी आपको इसमें देखने को मिलता है, Widevine 1 का support आपको इसमें मिलता है, अलग से आपको कोई OTA, अपडेट नहीं मिलेगा, जो आपको Widevine 1 का देगा, बाद में, इसमें आपको by default ही, जब out of the box ही Widevine 1 का support मिलता है, तो ये तो होगा, इसके सारे pros, अब अब बात करते हैं, इसके कोंज के नहीं कि क्या कैस में अच्छी बाते नहीं है, और में भी शायद आपको लग रहा होगा, क्यार ये ये अच्छी बात क्यों नहीं है, तो अच्छी बात है, बट ये user specific है, मतलब में भी शायद आपको लग रहा है कि वो अच्छी नहीं है, बट किसी और को लग रहा है कि वो अच्छी है तो यह यूजर स्पेसिफिक है तो यहां पर हम कौन की बात कर लेते हैं सारी सबसे वहला तो कौन यही है कि एक यह जो है री ब्रांडड वर्जन है चाइना में जो लॉंच हुआ था के ठाटी 4G वाला वेरियंट जो लॉंच हुआ था चाइना में उसका री ब्रांडड वर्जन बनके यहां पर आया है अगले कौन की बात करने यह अप को HYBRIDE SIM Slot मिलता है जो की POCO में देखा गया ले पोको की जो पहली सिरिज थी उसमें भी Hybrid मिला था इसमें भी update अब सोच रहंगे कि आहे FINGERPINT SCaner का है तो fingerprint scanner इसमें यार side में दिया है तो ये भी इसका एक कौन ही है कुछ लोगों को पसंद आता है कुछ लोगों को नहीं पसंद आता है इसलिए मैं इसको कम्यों में जो है include कर रहा हूँ तो मुझे तो पसंद नहीं आता side वाला तो personally अगर मेरी बात करें तो मुझे पसंद नहीं आता side में mounted है इसमें fingerprint जो की power button है उसी में include है आप प्रेस करेंगे तो fingerprint ही माना जाएगा उसको एक तरसे तो fingerprint इसमें side mounted है तो वो मुझे अच्छी बात नहीं लेगा आप बताईए comment करके क्या आपको अच्छा लगता है side mount या फिर आपको bake में ही पसंद आता है या फिर in display में ही आपको अच्छा लगता है in display इसमें possible नहीं था क्योंकि IPS display थी अगर super emulet emulet display होती तो इसमें in display fingerprint हो सकता था बट जो POCO F1 का जो next series है POCO F2 उसमें अगर आएगा तो उसमें in display ही आएगा क्योंकि उसमें super emulet display आने के पूरे पूरे chances से अब इसमें कहने को तो nano coating है ने कि P2i वाली nano coating तो है जिसकी वज़े से यह waterproof तो नहीं बनता slash proof बनता है ने कि कहीं छीटे वगेरा उड़ गया तो उससे कुछ नहीं होगा ने कि बारिश में आप खड़ें अचानक बारिश आगई बात कर रहे हैं तो उससे तो कुछ नहीं होगा बढ़ा इसको पानी में ज्यादा अंदर तक डाल देंगे तो जरूर कुछ हो सकता है में भी शायद इतना पानी अगर होगा कहीं पर उसमें गिर जाये तो कहीं कुछ नहीं होगा क्योंकि Poco F1 में भी कोई वाटरप्रूफ नहीं था सेम यही थी कंडिशन फिर भी उसको वाटर टेस्ट किया था बट इतने पानी में उसको कुछ नहीं हुआ था तो यह कई न कई कमी भी है और अच्छी बात भी और एक और अच्छी बात नहीं मुझे इसकी लगी वो यह है कि इसमें सिंगल इस्पीकर दिया है जो कि इतना पावरफुल नहीं होगा जितना पोको F1 में था बट यार अगें यह कोई Poco F1 का सक्सेसर नहीं है जो आप इसमें धूंड़रों किया रिस्पीकर इतना पावरफुल क्यों नहीं है यह जो रियल मी है रियल मी X2 से कंपीट कर रहा है तो उसके हिसाब से यह फोन बना है तो इसलिए इसमें डूल स्पीकर नहीं देखने को मिला है आपको पोको F2 जब आएगा उसमें आपको जरूर से फीचर देखने को मिलेगा तो इसमें सिंगल स्पीकर है ज्यादा पावरफुल नहीं है एकस टू से कंपएर करे दिख लिए वन रिलिए नर्मली ऊतना ही सांट करेंगा अब बात करते हैं इसकी price की और इसकी जो variant है अलगним की तो यहाँ पर बात करते हैं 15,000 में आपको इसका जो base variant है वो मिलता है साथ में दो और variant है इसके इसमें आपको मिलता है 6GB, 180GB जो कि आपको 17,000 में मिलेगा और अगर आप discount काट के करें तो 16,000 में मिल जाएगा एक और variant है 8GB, 256GB जो कि आपको 20,000 में मिल रहा है अभी अगर आपके पास कोई card, discount लेंगे तो 19,000 में भी आपको मिल जाएगा तो यही सारे इसके pros थे, cons थे, सब कुछ मैंने detail में बता दिया है अगर फिर भी आपका कोई question है, कोई doubt आ रहा है आपको तो comment section में उसे पूछ सकता है मैं जरूर से उसका reply करूँगा, आपकी help करने की पूरी कोशिश करूँगा अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, तो कर लिजे, क्योंगर रोजानमा आपके लिए take videos लाता रहता हूँ और साथ के साथ कुछ यसा interesting videos जो आपको पसंद आते हैं, वह भी मैं आपको देते हैं तो उसी channel पर, that's all for this time, thanks for watching और यार अभी तक देख रहे हो, तो यार लाइक कर दो वीडियो को, लाइक करो के तो काफे अच्छा लगेगा, लाइक कर दो, comment करो, share करो, जो करना है करो, बैट कुछ तो करो यार, at least बंद मत करो वीडियो, कुछ कर लो